नमस्कार, good evening all of you. आप सभी दोस्तों का आपके अपने favourite YouTube channel LearningDay पर मैं आपका दोस्त आदर्श भट्ट स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम मैथ का पार्ट सेकंड है, जिसमें फर्स्ट में हम आपको थ्योरी, थोड़ी सी थ्योरी बता चुका हूं और अब आपको क्वेश्चन सॉल्व कराने जा रहा हूं। इसमें फ्रेंड्स दिया हुआ है, यदि n bracket में p इक्वल टू फोर और n bracket में q equal to three, तो p इंटू क्यू के अवयव की संख्या क्या होगी। फ्रेंड्स, नीचे सॉल्व हमने करके दिखाया है आपको, क्वेश्चन आप देख लीजिए। ये देखिए, n bracket में p equal four दिया हुआ है क्वेश्चन में और n bracket में q equal to three, then तो, तो p into Q के अवयवों, मतलब अवयव को एलिमेंट्स कहते हैं। इंग्लिश वाले इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे ध्यान दें, एलिमेंट्स को यदि हम मल्टीप्लाई करेंगे p into Q के, तो ये n बाहर ले लिया हमने क्योंकि n दोनों में कॉमन था। देखिए n p और ये n q, ठीक है, तो ये हमने n बाहर ले लिया, p into Q कर दिया, तो n p की वैल्यू देखिए फ्रेंड्स, p की वैल्यू फोर और q की वैल्यू थ्री, तो p की जगह थ्री फोर और q की जगह थ्री, then four three ज़ा ट्वेल्व। और आपको बता दें, सेट्स को कैपिटल में, कैपिटल अल्फ़ाबेट में और एलिमेंट्स को मतलब अवयव को हिंदी में अवयव बोले तो एलिमेंट्स को स्मॉल में हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं। ये आपको पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर, आपके अपने टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड हो जाएगी, जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक है, नीचे आप क्लिक करके उससे ज्वाइन हो सकते हैं और आपको Helpline number भी दिया जाएगा। सेकंड क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, दिए गए वेन आरेख से ए डैश यूनियन। अब आपको एक चीज़ और बता दूं, ये जो इस तरह का है साइन, इसको हम लोग यूनियन कहते हैं और ये इस तरह जहाँ बनकर आएगा इसको इंटरसेक्शन कहते हैं, ठीक है। अब देखिए, A in A dash union B dash का मान है, मान बताना है अब हमें। अब इसी तरह क्वेश्चन आएगा पेपर में कि फोर ऑप्शन देंगे और चार नंबर का एक क्वेश्चन होगा, ठीक है, चार नंबर का एक क्वेश्चन होगा जिसमें से आपको देख पढ़कर अब क्या लगाना है, सही आंसर चूज़ करना है। तो चूज़ कैसे करेंगे, इसको सॉल्व भी तो करना आना चाहिए। सॉल्व कैसे करेंगे, ये देखिए, यदि अब इसका सॉल्यूशन हमने आपके लिए करके दिखाया है, ये देखिए ए ए, ए डैश, ये इनवर्स गलत लिख दिया है हमने, ए डैश यहाँ पे होगा इस तरह, ठीक है। ए डैश का मतलब बी, ए डैश का मतलब बी को देखना है। अब बी को हम ये देखते हैं, देखिए इसमें बी हम देखते हैं, बी का, तो बी में क्या है, डी जी, ठीक है, रुकिए, डी है, डी है, जी है, और ये आई एच, और यहाँ पर फ्रेंड्स आप देखेंगे ये जे, तो D J I J H ऐसे आप लिख सकते हैं किसमें, ए डैश को। तो देखिए A dash D G H I J. अब बी डैश की बात हो रही है तो बी डैश में हम क्या देखेंगे, ए के, ए के सर्किल को, ए के सर्किल को हम देखेंगे। देखिए इसमें ए के सर्किल में ए सी एफ आई, ये यहाँ आई जे एच, इसी तरह ये दोनों बीच के हम लोग क्या करेंगे, छोड़ देंगे, ठीक है। यही हम बी डैश में करेंगे और ए डैश में भी यही करेंगे। अब देखिए बी डैश में हम लोग का आ गया A C F H I J. अब हम लोग को इसमें क्या दिया हुआ है, क्या करना है, यूनियन। यूनियन हमने आपको बताया इस तरह साइन होता है यूनियन का, तो हमें यूनियन करना है। यूनियन में क्या होता है ये देखिए हमने आपके लिए लिख दिया है, इसको यूनियन कहते हैं और इसको इंटरसेक्शन, ठीक है। यूनियन में हम लोग क्या करते हैं, ऑल को, ऑल मतलब हम लोग इसमें ऐड कर लेते हैं। तो ए, ए डैश ये हो गया है और बी डैश ये हो गया है, तो ए और बी डैश को हम लोग यूनियन से बीच में रिप्रेजेंट किया और हमने ए डैश बी डैश लिख लिया। ए डैश बी डैश हमने आपको क्या कहा, इसको ऑल कह सकते हो, कह सकते हैं आप, या ऐड कह सकते हैं, मतलब दोनों को हम लोग इसमें जो दोनों में सेम होगा वो भी लिखेंगे, जो सेम नहीं है वो भी लिखेंगे, जो मतलब डबल बार है उसको दो बार नहीं लिखना है बस। देखिए इसमें ए, ए है, ये ए लिख दिया गया। अब क्या है, सी, सीक्वेंस से चलना है बस, ए सी। अब फिर ये देखिए डी, डी इसमें है, डी लिख दिया। अब इसमें देखिए एफ आएगा, एफ लिख दिया, जी आएगा, जी एच आई जे, इसी तरह देखिए दोनों में है फिर भी लिख दिया, ठीक है। मतलब दोनों में सेम हो वो भी लिखना है, जो सेम नहीं है वो भी लिखना है। और इंटरसेक्शन यही, यहीं पर ये यूनियन है, देखिए बीच में यूनियन लगा हुआ है ये, ये, और यहीं पर यदि इंटरसेक्शन होता है इस तरह तो वहाँ पर हम लोग सेम वाला सिर्फ लेते हैं, ठीक है। अभी आपको दिखाते हैं। दूसरा क्वेश्चन आपका सॉल्व हो गया। इसमें क्या आया है देखिए, आंसर इसका देख लीजिए, A C D F G H I J, यही आपको आंसर में मिल जाएगा।
क्या है, A A C D F G H I J, ये आपका सी, सी सही होगा, ठीक है। इसी तरह आपको हमने यहाँ बताया नहीं, ये ट्वेल्व है, आंसर देखिए आपका ट्वेल्व आया है, इसमें आपके ऑप्शन में क्वेश्चन नंबर, ऑप्शन फर्स्ट सही है, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन आपका ये है, किसी विद्यालय में 600 विद्यार्थी हैं, यदि उनमें से 400 विद्यार्थी तेलुगु बोल सकते हैं तथा 300 विद्यार्थी हिंदी बोल सकते हैं, तो बताओ कितने विद्यार्थी हिंदी और तेलुगु, हिंदी और तेलुगु दोनों बोल सकते हैं। दोनों का मतलब आप समझ गए हैं कि इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शन में सेम लेते हैं, मतलब जो इधर है वही इधर भी हमें मिलना चाहिए, ठीक है। तो ऑप्शन ये दिए हुए हैं आपके पास फोर, और अब सॉल्विंग हम आपको दिखाते हैं। ये आपके सामने सॉल्विंग, तेलुगु की जगह हम लोग, हम एक, एक बार हम आपको बताए दे रहे हैं कि तेलुगु हमने शुरुआत में पूरा लिखा हुआ है, हिंदी भी लिख दिया है, उसके बाद वहाँ पर हमने टी लिखा है और फिर हिंदी को एस से रिप्रेजेंट किया गया है, ठीक है। जैसे टी तेलुगु हिंदी, ये देखिए। अब इसमें क्या बताया गया है, माना तेलुगु बोलने वाले स्टूडेंट एन नंबर हैं और टी तेलुगु है, ठीक है। और इसी तरह माना हिंदी बोलने वाले स्टूडेंट्स, जो हिंदी बोलने वाले विद्यार्थी हैं, वो numbers of Hindi, H for Hindi, ठीक है, स्टूडेंट्स की। तो एन ये आपका फॉर्मूला होगा। ये फॉर्मूला कैसे होगा आपको अभी बताते हैं हम। एन फॉर नंबर है, टी फॉर तेलुगु है, और यू यूनियन फॉर आप जानते हैं सबको लेना है, सबको ऐड करना है। एच फॉर, एच फॉर क्या है, हिंदी। तो मतलब ये दोनों जो बोल लेते हैं, तो हमें देखिए इसमें तेलुगु वाले और हिंदी वाले का दोनों हमें दिया हुआ है क्वेश्चन में कि 600 बच्चे, देखिए किसी विद्यालय में 600 विद्यार्थी हैं, मतलब 600 विद्यार्थी हैं जो कि दोनों, जो मतलब टोटल हैं, मतलब आपका यूनियन है। ए मान लीजिए तेलुगु, बी मान लीजिए हिंदी, और यूनियन कर दीजिए तो A union B equal to six hundred आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो ए की जगह, ए की जगह टी हमने लिख दिया, तेलुगु, एच की जगह हिंदी, ठीक है। तो इस तरह हमने इसका ये फॉर्म यहाँ पर इन्फॉर्म कर दिया, बनाया, इसको इनोवेट कर दिया। देन इसका टी फॉर तेलुगु यहाँ पर प्लस हिंदी और माइनस हमने क्या किया, इसमें इंटरसेक्शन किया। इंटरसेक्शन मतलब सेम जो दोनों बोल लेते हैं, तेलुगु और हिंदी दोनों बोल लेते हैं, यही हमें फाइंड करना है। देन आप देखिए इसको हमने इस तरफ कर लिया, माइनस का था, देखिए माइनस का था ये, ये माइनस का था इधर रख गया, प्लस हो गया, और ये प्लस गया इधर माइनस हो गया, ठीक है। देन ये सब यही से यही से नोट आउट है। देन हम क्या करेंगे, जैसे अब यहाँ पर तेलुगु वाले 400 बच्चे हैं और हिंदी जो बोल लेते हैं तीन, तीन सौ हैं, और टोटल कितने बच्चे हैं ये आपके 600। देन अब हम 4 और 300 ज्वाइन करेंगे तो 700 और ये 600 माइन-, सेवन माइनस सिक्स हंड्रेड तो आपका क्या हो जाएगा 100। तो मतलब हिंदी और इंग्लिश, अ, हिंदी और तेलुगु दोनों जो बोल लेते हैं स्टूडेंट्स, दोनों लैंग्वेज, मतलब बोथ लैंग्वेज बोलने वाले स्टूडेंट्स की संख्या 100 है। आपको अब आंसर दिखा दें, आंसर ये देखिए आपका मतलब answer first is right. Okay, then next question पर चलते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए, यदि ए हमें इतना दिया हुआ है फ्रेंड्स, बी इतना तथा सी ये, तो A union B intersection bracket में ए यूनियन सी का मान ज्ञात करो। ए यूनियन मतलब सभी को लेना है, मतलब ऐड करना है, और ए इंटर मतलब इन दोनों का यूनियन करेंगे, ए यूनियन सी भी करेंगे, फिर, फिर इन दोनों का इंटरसेक्शन करेंगे, ठीक है। देखिए अब सॉल्यूशन नीचे हमने किया है, ए की वैल्यू हमने लिख ली, बी की वैल्यू लिख ली, सी की वैल्यू। अब हमसे क्वेश्चन में ये पूछा गया था, तो हमने क्या किया, ए यूनियन बी पहले निकाला। तो ए की वैल्यू देखिए, ए की वैल्यू और बी की वैल्यू ये हमने यहाँ पर लिख लिया ए की जगह, और ये यूनियन यहाँ पर ये लिख लिया, और ये आपका बी, ठीक है, ए यूनियन बी हो गया। देन ए यूनियन बी को अब हम लोग इसमें टू इसमें है, टू लिख दिया, थ्री इसमें भी है, थ्री इसमें भी है, ये भी लिखेंगे, फोर फोर ये भी लिख देंगे, एट इसमें नहीं है फिर भी लिखेंगे, टेन इसमें नहीं, इसमें भी है, लिख दीजिए टेन, ट्वेल्व है ट्वेल्व भी, फोर्टीन फोर्टीन, ठीक है। मतलब इसमें सभी को लिखना है, लेकिन रिपीट करके नहीं लिखना है, सबको एक बार ही लिखना है, चाहे दोनों में हो या ना हो, एक में हो या ना हो, दोनों में वही लिखना है, ठीक है। यूनियन का मतलब ये है, मतलब हमारा ए यूनियन इतना पोर्शन हमारा ये यहाँ पर आ गया ये, ठीक है। अब हमें क्या निकालना है, ये ए यूनियन सी, तो ए की वैल्यू हम लोग यहाँ से देखिए ये और सी नीचे देखिए लिखा होगा, ये देखिए ए की जगह ए ये और यूनियन और ये सी। देन अब इसी तरह इसमें भी टू, देखिए टू थ्री फोर five seven eight ten twelve fourteen, ये फोर्टीन आपका आ गया। इसी तरह ए यूनियन सी भी आ गया आपका। अब क्या करना है देख लीजिए, अब A union B A union C का इंटरसेक्शन करना है। जो ए यूनियन बी आया है और ए यूनियन सी आया है उसका इंटरसेक्शन करना है। इंटरसेक्शन मतलब दोनों में जो सेम है उसी को हमें लिखना है। ए यूनियन बी और ए यूनियन सी का इंटरसेक्शन ये होता है, मतलब दोनों में सेम क्या है। ये देखिए A union B A union C, इन दोनों में सेम क्या है आपका, ये सेम है टू टू थ्री फोर और देखिए इसमें एट टेन ट्वेल्व फोर्टीन, ये देखिए ये आपका आंसर आ गया। आप इसमें एक बार देख लीजिए two three four eight ten, यही आपका आंसर होगा। देखिए two three four eight ten, ये देखिए फर्स्ट, यही आपका क्या आ गया, आंसर आ गया। देन नेक्स्ट क्वेश्चन पर फ्रेंड्स चलते हैं, जो आपका लास्ट क्वेश्चन है। यदि, यदि एक समुच्चय मतलब सेट ए में तीन अवयव हैं तथा दूसरे समुच्चय बी में छः अवयव हैं, तो ए यूनियन बी, यूनियन मतलब सभी को ऐड करना है, ठीक, ठीक है। ए यूनियन बी में अवयवों की संख्या क्या है। अब हमने आपसे कहा कि एक में तीन है, तो हमने मान लिया ए है, है तीन हमने ले लिया, चार ले लिया, तीन है मतलब एक दो तीन, इसी तरह मान लिया कि ये तीन अवयव हैं ए का। बी का कह रहा है छः हैं, तो एक दो तीन चार पाँच, इसी तरह छः आ छः हो गए। तो कैसे होगा, इसका आंसर हमें आपको दिख बता दें। अतः ए यूनियन बी और A union C two three four eight, friends एक सेकेंड, ये आपका रॉन्ग है, ठीक है, ये यहाँ से है। दिया है समुच्चय ए के अवयवों की संख्या थ्री है तथा समुच्चय बी में अवयवों की संख्या छः है, मतलब एक अवयव में थ्री दे रहा है और एक अवयव में सिक्स दे रहा है, तो जिनमें से कुछ अवयव दोनों में भी हो सकते हैं, इसलिए ए यूनियन बी में या तो मतलब मिनिमम सिक्स तो होंगे, क्योंकि एक में थ्री है और एक में सिक्स है, दोनों को ऐड यदि हम नहीं करते हैं, मैच तीनों कर जाते हैं तो हमारा क्या आ जाएगा, छः आएगा। और यदि मैच नहीं करते हैं, ये यदि इसमें दो मैच किए तो यहाँ हमारा सात बन जाएगा, इधर सात हो जाएगा, और यदि तीनों मैच हो गए तो छः बन जाएगा, इधर ये इधर एक मैच हुआ तो एट, एक भी नहीं मैच हुआ तो छः और प्लस तीन नौ हो जाएगा। कैसे, ये देखिए आपके लिए नीचे थोड़ी सॉल्विंग बताया। जैसे माना एक, ये तीन हमने ले लिया, लेट कर लिया, बी को हमने ये लेट कर लिया, तो ए में देखिए एक दो तीन हमने लिख लिया, A one two three five six. अब इसमें देखिए, इसमें हमने मान लिया बी को five six four three one eight. अब यूनियन की बात हो रही है तो दोनों ऐड करेंगे, हम ऐड करेंगे तो वन है, इसमें भी वन है, टू है, इसमें टू नहीं है लिखेंगे, लेकिन थ्री है, इसमें भी थ्री है। अब क्या करेंगे, फोर फाइव सिक्स एट कितने हो गए, सब लिख लेंगे। तो इसमें देखिए जैसे सेवन बन गया तो इसका आंसर आएगा सिक्स सेवन एट और एक ये नाइन, क्योंकि सिक्स भी हो सकता है, सेवन भी हो सकता है, एट भी हो सकता है, नाइन भी हो सकता है। यदि आपको ये क्वेश्चन नहीं समझ में आया तो हमें बताइए कमेंट में, हम आपको बता देंगे, फिर से रिपीट कर देंगे या नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए बता दिया जाएगा। और आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, आपको वहीं से पीडीएफ इसका प्रोवाइड हो जाएगा और आपको Helpline number भी नीचे प्रोवाइड किया जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप कोई भी क्वेरी बेझिझक पूछ सकते हैं। Thanks for watching, धन्यवाद। Subscribe now.